Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं broccoli stir fry. बिल्कुल नए अंदाज में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जिससे कि आपकी ब्रोकली का स्वाद दोगुना बढ़ जाएगा और आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। फ्रेंड्स, अगर आपको video pasand aaye toh pls LIKE & SUBSCRIBE ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लिए एक मीडियम से थोड़े बड़े साइज़ की ब्रोकली। मैं आपको बताती हूँ इसे कैसे कट करना है। ये देखिए, ऐसे डंठल वाले पार्ट के बीच में ऐसे नाइफ़ से इसको कट कीजिए और डंठल को अलग कर लीजिए और फूल को अलग कर लीजिए। अब इसके जो है फूलों को ऐसे कट करते जाए, ऐसे पीछे की साइड से नाइफ़ से इसको कट लगाए और सारे जो है इसके छोटे-छोटे फूलों को अलग कर ले। अब हम इसके और छोटे-छोटे पार्ट्स करेंगे। एक पीस लेंगे और उसको ऐसे लंबा लंबा स्लाइस करेंगे। फ्रेंड्स, लंबा स्लाइस करने से जो है इसके टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ऐसे लंबा और पतला स्लाइस करें। ये देखिए, ऐसे बड़ा पीस लेंगे और उसको ऐसे पतला काट करके स्लाइस करके छोटा कर देंगे। फ्रेंड्स, हमें ज़्यादा पतला भी नहीं करना और ज़्यादा बड़ा भी नहीं छोड़ना है। अब देखिए, मैंने ये डंठल वाला पार्ट भी ले लिया और इसको भी ऐसे स्लाइस कर लिया है। फ्रेंड्स, हमें डंठल को फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। ब्रोकली के हर पार्ट में बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है। इसमें protein, calcium, iron, zinc, vitamin A और भी कई सारी न्यूट्रिशियस वैल्यू होती है भरपूर मात्रा में। तो आप इसके हर पार्ट को यूज़ करें और अपने बच्चों को भी ज़रूर खिलाएं। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो वो डेफिनेटली इसे खाने वाले हैं। अब हम अपनी ब्रोकली को जो है अच्छी तरीके से वॉश कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे जो है ब्रोकली को धो लिया है अच्छी तरह से। अब हम इसको पकाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, उसको गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम हाई रखेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा मस्टर्ड ऑयल। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो आप वो यूज़ करें। मैंने लगभग दो टेबल स्पून यूज़ किया है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें सारी ब्रोकली ऐड कर देंगे और फिर उसे मीडियम हाई फ्लेम पे हम लगभग पाँच मिनट तक पकाएंगे। और फिर पकाने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे अपने वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जिससे कि हमारी ब्रोकली का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, बहुत ही ज़्यादा यमी हो जाएगी। फ्रेंड्स, हमें जो है ब्रोकली को ना बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं करना है। इसमें क्रंच बना रहना चाहिए, तभी खाने में मज़ा आएगा, वरना तो वो बहुत सौगी हो जाएगी, सब्जी ऐसी हो जाएगी तो बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। ये देखिए, मैंने इसमें ऐड कर दिया है थोड़ा नमक। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब हम इसमें सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स और ऐड करेंगे, जिसे डालने के बाद हमारी ब्रोकली जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। ये देखिए, ये है पहला इंग्रेडिएंट ऑरिगेनो। फ्रेंड्स, ये पिज़्ज़ा जब हम खाते हैं तो उसके साथ में आता है। मेरे पास तो वही बचा था, मैंने उसको संभाल के रख लिया था। अगर आपके पास भी एक्स्ट्रा होते हैं तो ऐसे ही संभाल के रख लीजिए और आप ऐसे इसमें स्प्रिंकल कर लीजिए। मैंने यहाँ पे दो पाउच यूज़ करे हैं छोटे-छोटे, लगभग एक टीस्पून। फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना दूसरा इंग्रेडिएंट। ये भी पिज़्ज़ा के साथ ही आता है। ये देखिए, ये है चिली फ्लेक्स। फ्रेंड्स, इससे जो है ब्रोकली देखने में भी बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लगती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है।
अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना तीसरा और आखिरी इंग्रेडिएंट, यह है ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर। ये मैंने वन फोर टीस्पून ऐड किया है। आप ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी ऊपर नीचे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वन वन टीस्पून आप दोनों ऐड कर लें। फ्रेंड्स, आप बस इन तीन चीज़ों को अपनी किसी भी स्टर फ्राई वाली वेजिटेबल में यूज़ करें और फिर आप उसका कमाल देखें कितनी ज़्यादा यमी लगेगी। अगर आपके बच्चे सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते हैं तो बस इस तरीके से बना के उन्हें खिला दीजिए, वो अपने आप आपसे मांग के खाएंगे और उन्हें सब्जियों से बहुत ही ज़्यादा प्यार हो जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को थोड़ा हाई कर देते हैं। मीडियम हाई फ्लेम पे हम इसको ढक करके सिर्फ दो मिनट के लिए और कुक करेंगे, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी कुक नहीं करेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे खोल करके देख लेते हैं। ये देखिए हमारी ब्रोकली जो है बन करके तैयार है। गैस की फ्लेम के अब हम ऑफ कर देते हैं और कर लेते हैं इसे गर्मा गर्म सर्व। फ्रेंड्स, आप इसे या तो चपाती के साथ खाएं या ऐसे ही सिंपल खाएं, ये दोनों ही तरीके से बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आऊँ। फ्रेंड्स, आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है, तो प्लीज़ आप ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।